नमस्कार दोस्तों, ग्रैंडपा Garden में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको petunia पौधे, petunia फूल के पौधे का किस तरह से केयर करें और इसमें कौन सी खाद डालें, इसकी मैं शुरू से लेकर अंत तक जानकारी आपको प्रोवाइड करूंगा। दोस्तों, petunia फ्लावर एक बहुत ही सुंदर फूल का पौधा है। ये देखिए, मेरा पर्पल कलर, पर्पल और ग्रीन कलर मिक्स ये पौधा देखिए, ये फूल कितने सुंदर लग रहे हैं। एक पौधा ये दूसरे गमले में देखिए, ये रेड और वाइट स्टार, ये देखिए। और ये तीसरा पौधा वाइट कलर में देखिए, गमले में इसका कितना ज़्यादा विकास हुआ है। ये आप इसको अच्छी तरह से देख सकते हैं कि इसका फैलाव कितना ज़्यादा है। ये देखिए, दूसरी साइड से भी आपको दिखा देते हैं। इसका देखिए कितना ज़्यादा विस्तार हुआ है। दोस्तों, यह petunia का पौधा बहुत ही सुंदर फूल का पौधा है। यह लगभग पूरे साल तक फूल देता है। अगर ज़्यादा ठंड और ज़्यादा गर्मी के समय को निकाल दिया जाए तो कम से कम आठ नौ महीने साल में इसके अच्छे फूल मिलते हैं। बरसात में इसके फूल ख़राब होते हैं। बरसात की वजह से इस petunia के पौधे पर पानी की तेज़ धार नहीं पड़नी चाहिए, तो उस समय हमें थोड़ा शेड एरिया में इन्हें रखना पड़ता है। दोस्तों, petunia के पौधे को आप कैसे उगाएं, तो इसके बारे में हम आपको बता दें कि इसे आप बड़े आराम से बीज से उगा सकते हैं। बीज, ये जो आप फूल देख रहे हैं, इस फूल के बीच में ये बीज वाला पोर्शन है। फूल सूख जाने के बाद इसे कलेक्ट करके रख लें और इसमें से बीज निकाल करके आप उगा सकते हैं, या किसी विश्वसनीय दुकान से या ऑनलाइन या ऑनलाइन बीज की ख़रीदारी करके उसे भी उगा सकते हैं। उगाने का तरीका एकदम सिंपल है। एक गमले में मिट्टी लीजिए, मिट्टी कैसी भी हो petunia का पौधा उग जाता है। फिर भी हम आपको बता दें कि इसके बीज को उगाने के लिए 70 percent normal garden soil, 20 percent अच्छी सड़ी हुई गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट मिक्स करें और साथ में 10 परसेंट बालू और कोकोपीट मिला करके मिक्स कर दें। देखिए ये फूल कितने सुंदर हैं, ये देख सकते हैं इसका विस्तार। ये भी देखिए स्टार वाला फूल कितना अच्छा लग रहा है।
तो दोस्तों, इस तरह से मिट्टी बना करके गमले के मिट्टी के ऊपरी सतह पे बीज को छिड़क दीजिए और बीज को एक हल्का मिट्टी का लेयर से ढक दीजिए। नमी बनाए रखिए। करीब 15 से 20 दिन इसके बीज को जर्मिनेट होने में लग जाते हैं। पंद्रह दिन, बीस दिन के बाद petunia के छोटे छोटे पौधे दिखाई देने लगेंगे। जब और पंद्रह दिन का समय बीत जाए और पौधों में तीन चार पत्तियाँ दिखाई देने लगें तो उन्हें आप बड़े गमले में शिफ्ट कर सकते हैं। इनको उगाने का दूसरा तरीका, अगर आप बीज से ना उगाना चाहें तो आप petunia को बड़े आराम से कलम से उगा सकते हैं। इसके लिए ये देखिए, जैसे मेरे ये सफ़ेद petunia के पौधे हैं तो इसमें से इसमें से कोई भी एक टहनी, जैसे देखिए हमने एक टहनी पकड़ लिया है, तो इसमें से हम एक टहनी जिसकी लंबाई कम से कम चार पाँच इंच के बराबर लेना है, इस तरह से ये देखिए, ये हमने एक चार पाँच इंच की टहनी को तोड़ लिया है। इस टहनी को तोड़ने के बाद इसके नीचे की पत्तियों को कुछ इस तरह से हम साफ़ कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने इनके ये नीचे की पत्तियों को साफ़ कर लिया और इसके इतने भाग को ये देखिए इस तरह से गमले की मिट्टी में इसे हम लगा देंगे। देखिए petunia की इस तरह की एक चार पाँच इंच की टहनी ले लेंगे और इसके नीचे की पत्तियों को साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद एक छोटे गमले में, ये देखिए छोटा गमला है और इस गमले में कुछ इस तरह से हम इसको ये लगा देंगे। और इसका कलम लगाने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। दोस्तों, यह petunia की कलम बड़े आराम से पकड़ लेगी। दस पंद्रह दिन तक इसमें नमी बरकरार रखेंगे और इसमें जड़ें निकल आएंगी। petunia के पौधे को कलम से बड़े आराम से उगा सकते हैं। अगर आप कलम से भी ना उगाना चाहें तो मार्केट में तैयार पौधे मिलते हैं और अलग-अलग कलर के मिलते हैं। petunia में अनगिनत कलर आते हैं और अनगिनत फूल की डिज़ाइन आती है। तो आप जो भी पौधा लाना चाहें पंद्रह बीस रुपए में एक पौधा, तैयार पौधा बड़े आराम से मार्केट में मिल जाता है। ऐसा पौधा भी आप ला के लगा सकते हैं।
बात करें petunia के पौधे को रिपार्ट करने के लिए कैसी मिट्टी लें तो मिट्टी के लिए जैसा हमने ये कटिंग लगाने के लिए बताया, उसी तरह की मिट्टी में आपके petunia का पौधा भी बड़े आराम से चलेगा और अच्छी तरह से फ्लावरिंग करेगा। फिर से बता देते हैं, seventy percent normal garden soil लीजिए, ट्वेंटी परसेंट बर्मी कंपोस्ट या सड़ा हुआ गोबर का खाद मिलाइए और दस परसेंट में आप बालू मिला सकते हैं और कोकोपीट मिला सकते हैं। तो इस तरह से जब आप पौधा लगा लेंगे तो उसको बार बार छेड़छाड़ मत करिए। एक महीने तक कोई खाद नहीं देना है। जो भी खाद रिपीट करना है एक महीने के बाद रिपीट करिए। एक महीने तक केवल इस पौधे को, petunia को पानी दे करके नमी बना के रख के इसे ज़िंदा रखिए। बार बार खाद देने से पौधा ख़राब हो जाता है और उसकी बढ़वार रुक जाती है। दोस्तों, petunia के पौधे को धूप पसंद है, इसको थोड़ा मतलब टेम्परेचर ज़्यादा चाहिए। इसको अगर छाया में रखेंगे तो अच्छा से फ्लावरिंग नहीं करेगा, अगर फ्लावरिंग करेगा तो फूल बहुत छोटे होंगे। petunia के पौधे को छः से आठ घंटा धूप में रखिए, बहुत अच्छा विकास करेगा, इसकी शाखाएँ भी विकास करेंगी और इसके अच्छे फूल भी आपको मिलेंगे। दोस्तों, जहाँ तक पानी की बात है, कितना पानी दें petunia में, तो petunia का पौधा, यह पौधा नमी को पसंद करता है। इसको नम, ये गमले की मिट्टी जो है, ये नम मिट्टी चाहिए, लेकिन गीली मिट्टी नहीं पसंद करता। अगर मिट्टी को आप गीली रखेंगे तो आपके इस petunia के पौधे की जड़ें बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं। तो नमी हर समय बरकरार रखना है, लेकिन मिट्टी को गीला नहीं रखना है। दोस्तों, इस petunia के पौधे में रिपाटिंग करते समय एक बार आपने जो गोबर की खाद दे दिया, उसके बाद इसे बार बार गोबर की खाद नहीं देना है। आप हर पंद्रह दिन पे कोई लिक्विड फर्टिलाइज़र का छिड़काव कर सकते हैं। जैसे मैं जो करता हूँ तो सरसों के खली का लिक्विड खाद, चाय के पत्ती का लिक्विड खाद बना के देता हूँ, प्याज के छिलके की खाद बना के देता हूँ। तो ऐसा मैं हर पंद्रह पंद्रह दिन पे इनको खाद देने के लिए बदल बदल के खाद देता हूँ, लिक्विड खाद ही देता हूँ। आप देख लीजिए मेरे पौधों में कितनी सुंदर फ्लावरिंग है और कलियाँ देख लीजिए, ढेर सारी कलियाँ खिली हुई हैं। तो अगर आपको भी ऐसी फ्लावरिंग चाहिए और इतनी सारी कलियाँ अगर आप चाहते हैं कि आपके पौधे में लगें, तो आप सरसों के खली की खाद, चाय के पत्ती का लिक्विड खाद बना के दीजिए, प्याज के छिलके का लिक्विड खाद दीजिए, आप केले के छिलके का भी लिक्विड खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं।
दोस्तों, इस प्रकार से हमने आपको petunia के पौधे के विषय में पूरी जानकारी प्रोवाइड किया। आप अगर मेरे बताए अनुसार देख रेख करते हैं अपने petunia के पौधे का तो आपको बहुत अच्छा फ्लावरिंग मिलेगा और गर्मी के दिन में भी आपका बगीचा एकदम हरा भरा बना रहेगा। दोस्तों, अंत में हम आपसे निवेदन करते हैं कि अगर मेरा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल Grandpa Garden को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। हम अपना ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं।